गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम हिंदी व्याकरण करेंगे। हिंदी व्याकरण में आपके कक्षा दस में चार टॉपिक हैं। पहला टॉपिक वाक्य, दूसरा वाच्य, तीसरा पद परिचय और चौथा रस। तो हम अपने व्याकरण की शुरुआत वाक्य से करेंगे। वाक्य आप कक्षा नौ में पढ़ चुके हैं। वाक्य क्या होता है? जैसा कि आप जानते हैं, भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है वर्ण। वर्णों के सार्थक मेल से शब्दों का निर्माण होता है और जब शब्दों को हम व्यवस्थित क्रम में व्याकरण के नियमों के अनुसार एक सूत्र में पिरो देते हैं तो उससे वाक्य की रचना होती है। वाक्य के दो अंग होते हैं, उद्देश्य और विधेय। कक्षा नाइन्थ में आप ये चीज़ भी पढ़ चुके हो कि कर्ता या कर्ता का जो विस्तार होता है वो उद्देश्य कहलाता है और वाक्य का जो अन्य पा, पार्ट होता है वह विधेय कहलाता है। अब हम वाक्य के भेद की बात करें। वाक्य के भेद दो आधारों पर किए जाते हैं, अर्थ के आधार पर और रचना के आधार पर। अर्थ के आधार पर हम कक्षा नौ में कर चुके हैं जो आठ भेद होते हैं, और कक्षा दस में हम रचना के आधार पर वाक्य भेद करेंगे। रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य। सबसे पहले हम सरल वाक्यों के बारे में जानेंगे। सरल वाक्य क्या होते हैं? इस प्रकार के वाक्य में एक ही क्रिया होती है। सबसे जो मेन बात है ये ध्यान रखना है कि कर्ता और कर्म तो दो या हो सकते हैं, लेकिन क्रिया इसमें एक ही होगी। सरल वाक्य में कर्ता एक से अधिक हो सकते हैं पर विधेय एक ही होता है, यानी कि क्रिया एक ही होती है। जैसे हम उदाहरण लेते हैं, राम ने मकान बनवाया। यहाँ हमारे पास राम जो है कर्ता है और बनवाया क्रिया है, तो इसमें एक ही क्रिया है। इसी तरह दूसरा सेंटेंस हम लेते हैं, सीता और राधा। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि सरल वाक्य में कर्ता एक से अधिक हो सकते हैं, तो यहाँ पर सीता और राधा हमारे पास दो कर्ता उपलब्ध हैं, खेल रही है, लेकिन क्रिया एक ही है। तो इस तरह से सरल वाक्य की पहचान बहुत ही आसान तरीके से आप कर सकते हो कि किस तरह से हम सरल वाक्य को पहचानें। जहाँ पर एक ही क्रिया हो वह वाक्य सरल वाक्य होगा। इसी तरह एक और उदाहरण लेते हैं, रेलगाड़ी रुकी, तो यहाँ पर भी हमारे पास एक ही क्रिया है। इस तरह से हम जो है सरल वाक्य की पहचान कर सकते हैं। दूसरा भेद है संयुक्त वाक्य। संयुक्त वाक्य क्या होते हैं? जिन वाक्यों में आए सभी उपवाक्य समान स्तर के होते हैं उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। ये उपवाक्य समुच्चय बोधक अव्ययों से जुड़े होते हैं। इसमें आप ये भी कह सकते हो कि दो समान स्तर के वाक्यों को एक समुच्चय बोधक से जोड़ा गया होता है। संयुक्त वाक्य में दो समान स्तर के वाक्य होते हैं, दोनों का अपना अपना क्रिया होती है और इनको एक समुच्चय बोधक से एक समुच्चय बोधक से जोड़ा होता है तो यहाँ पर संयुक्त वाक्य होता है। जैसे हमारे पास सेंटेंस है उदाहरण के लिए, यात्री बैठ गए और बस चल पड़ी। तो हमारे पास एक सेंटेंस है, यात्री बैठ गए। इसके बाद अगर हम पूर्ण विराम लगाते हैं तो ये सेंटेंस अपने आप में पूरा है। चल, बस चल पड़ी तो ये भी अपने आप में वाक्य पूरा है और हमने इस, इन दोनों वाक्यों को और से जोड़ दिया। और जो है हमारा क्या है, समुच्चय बोधक है। इसी तरह अन्य उदाहरण देखते हैं, बिजली नहीं है इसलिए अंधेरा है। बिजली नहीं है, अंधेरा है, और इस, इन दोनों सेंटेंसों को, वाक्यों को हमने जोड़ा इसलिए से। दरवाज़ा खुला रह गया था अतः चोर घर में घुस आए। तो इसमें भी अतः से जो है दो अलग अलग वाक्यों को, समान स्तर के वाक्य हैं और दोनों वाक्यों को जोड़ा है। संयुक्त वाक्य में आपको ध्यान रखना है कि दो क्रिया होती है और दोनों ही क्रिया मुख्य क्रिया ही होती है, ये नहीं कि एक दूसरे पर आश्रित हो। तीसरा हमारा भेद है मिश्र वाक्य। जिन वाक्यों में आए उपवाक्यों में एक उपवाक्य मुख्य अथवा प्रधान हो और दूसरा उस पर आश्रित हो, उन्हें मिश्र वाक्य कहते हैं। मतलब एक वाक्य तो प्रधान होगा और दूसरा उस पर डिपेंडेंट होगा, दूसरा उस पर आश्रित होगा। जैसे हम सेंटेंस लेते हैं, सिपाही ने उस युवक को पीटा जिसने चोरी की थी। तो यहाँ पर जिसने चोरी की थी ये इस पर जो है आश्रित है। अशोक मेहता मुख्य अतिथि थे जो प्रसिद्ध साहित्यकार हैं। स्वामी गणेशानंद ने कहा था कि शाकाहारी रहो। तो इस तरह से एक सेंटेंस का एक पार्ट जो है दूसरे पर आश्रित है। मिश्र वाक्य की यही पहचान होती है। इसमें जब प्रश्न पत्र में इस तरह का प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि आश्रित उपवाक्य बताइए या प्रधान उपवाक्य बताइए, तो हमें क्या करना है कि हम इसको सरल वाक्य में परिवर्तन करके देखेंगे। जो क्रिया लास्ट में रह जाती है वह उस क्रिया वाला वाक्य का पार्ट जो है प्रधान होता है। जैसे सिपाही ने उस युवक को पीटा जिसने चोरी की थी, इसको हम अगर सरल वाक्य में परिवर्तित करते हैं तो बनता है सिपाही ने चोरी करने वाले युवक को पीटा। तो ये क्रिया हमारे अंत में रही, तो हमारे पास प्रधान उपवाक्य ये है और ये आश्रित है। इसी तरह इस सेंटेंस को भी हम सरल में बनाकर देख सकते हैं कि अशोक मेहता मुख्य अतिथि थे जो प्रसिद्ध साहित्यकार हैं, तो प्रसिद्ध साहित्यकार अशोक मेहता मुख्य अतिथि थे। तो यहाँ पर ये क्रिया हमारे पास अंत में रही, तो यहाँ पर ये वाक्य हमारा प्रधान है और ये आश्रित है।
मुख्य और आश्रित उपवाक्यों की पहचान हम कैसे करेंगे? एक बड़ा प्रश्न जो बच्चे आमतौर पर क्लासरूम में भी करते हैं और प्रश्न पत्र जब उनके सामने होता है तो कंफ्यूजन भी शायद काफ़ी बच्चों को इसमें होती है। तो इसके हम कुछ पॉइंट्स याद रख सकते हैं। पहला जो जैसे कि मैंने अभी बताया, वाक्य में मुख्य उपवाक्य की क्रिया ही मुख्य क्रिया होती है। जैसे कि मैंने इन वाक्यों में अभी बताया कि ये क्रिया मुख्य होती है, जब हम इसको सरल में चेंज करेंगे तो ये क्रिया हमारे पास लास्ट में रहेगी। तो पहली पहचान तो इसकी ये होगी। दूसरी पहचान है, वाक्यों में आए आश्रित उपवाक्यों का आरंभ जो है अधिकांश समुच्चय बोधक शब्दों से होता है। अधिकांश कहा गया है, मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं, लेकिन काफ़ी हद तक जो है समुच्चय बोधक अव्ययों से होता है। जिसने, जो, क्योंकि, परंतु, तब आदि जो है, इसके बाद जो सेंटेंस आता है का पार्ट आता है वो आश्रित होता है। और तीसरा पहचान ये होगी कि आश्रित उपवाक्य वाक्य के आरंभ, मध्य या अंत में भी आ सकता है। ये नहीं कि हम सिर्फ अंत को ही लेके चलें कि लास्ट वाला पार्ट जो है वाक्य का वो आश्रित है और पहला वाला पार्ट जो है वो प्रधान है, ऐसा कुछ नहीं होता। जैसे एक ही सेंटेंस को मैंने दो तरह से बनाया, वह युवती जिसने बालक की जान बचाई इसी कॉलोनी में रहती है। तो यहाँ पर जिसने बालक की जान बचाई ये आश्रित है, इसी कॉलोनी में रहती है और युवती ये जो है प्रधान है। इसी तरह इसी सेंटेंस को दूसरी तरीके से बनाया, वह युवती इसी कॉलोनी में रहती है जिसने बालक की जान बचाई, तो ये यहाँ पर आश्रित उपवाक्य है। अब आश्रित उपवाक्य के तीन भेद होते हैं, संज्ञा उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य और क्रिया विशेषण उपवाक्य। सबसे पहले संज्ञा उपवाक्य की बात करते हैं। किसी वाक्य में जो आश्रित उपवाक्य मुख्य उपवाक्य की संज्ञा के स्थान पर आते हैं तो उसे संज्ञा उपवाक्य कहते हैं। जैसे दादाजी सदा कहते थे कि आलोक महान व्यक्ति बनेगा, ये इसकी संज्ञा के स्थान पर आया है। मैं चाहती हूँ कि तुम डॉक-, डॉक्टर बनो, मैं तुम्हें डॉक्टर बनाना चाहती हूँ, मतलब ये संज्ञा के स्थान पर आया है, तो ये संज्ञा उपवाक्य है। इसके बाद विशेषण उपवाक्य है। विशेषण उपवाक्य मुख्यतः वाक्य में प्रयुक्त किसी संज्ञा की विशेषता बताता है। हिंदी में प्राय विशेषण उपवाक्य जो, जिसे, जिसको, ये ध्यान रखने योग्य बात है कि मिश्र वाक्य में ही आश्रित और प्रधान होता है, सरल और संयुक्त में नहीं होता। और जो, जिसे, जिसको, इनसे अगर कोई सेंटेंस शुरू हो रहा है, सेंटेंस का पार्ट शुरू हो रहा है, तो वो आश्रित होगा और वो विशेषण उपवाक्य होगा। जैसे जो आदमी पत्र बांटता है वह डाकिया है, पत्र बांटने वाला आदमी डाकिया होता है। ठीक है, इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि ये विशेषण उपवाक्य है। जो जिसने गिलास तोड़ा वह खड़ा हो जाए, गिलास तोड़ने वाला खड़ा हो जाए, तो ये भी विशेषण उपवाक्य का उदाहरण है। क्रिया विशेषण उपवाक्य, तो क्रिया विशेषण उपवाक्य में यह उपवाक्य सामान्यतः मुख्य उपवाक्य की क्रिया की विशेषता बताता है। ये संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बता रहा था तो ये क्रिया की विशेषता बताता है। और क्रिया विशेषण जैसे कि आपको पता है, कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक और परिमाणवाचक, मतलब उपवाक्य की काल, स्थान, रीति या परिमाण या कार्य कारण आदि का जो है द्योतन करते हैं। तो जब बारिश हो रही थी मैं घर पर था, बारिश होने के समय मैं घर पर था, तो यहाँ पर ये क्रिया विशेषण उपवाक्य है। जहाँ तुम पढ़ते हो वहीं मैं पढ़ता हूँ, मतलब ये भी क्रिया विशेषण उपवाक्य है। अब हम कुछ उदाहरण करके देखते हैं। वाक्य रचना रचनांतरण करते हैं या वाक्य परिवर्तन करके देखते हैं। जैसे सरस्वती ने नहाकर पूजा की, इसको सरल वाक्य है ये, तो संयुक्त में परिवर्तन करेंगे तो कैसे करेंगे? सरस्वती नहाई और पूजा की, मतलब यहाँ पर सरस्वती नहाई ये क्रिया अपने आप में पूर्ण है और पूजा की ये क्रिया भी अपने आप में पूर्ण है, तो ये संयुक्त वाक्य बन गया। रूपा चाहती है कि वह नौकरी करे, इसको मिश्र वाक्य, ये मिश्र वाक्य है, इसको सरल वाक्य में परिवर्तन करना है। रूपा नौकरी करना चाहती है, तो यहाँ पर हमने एक क्रिया कर दी। मेरे घर के पास एक बहुत पुराना मंदिर है, इस एग्जाम्पल में मैंने तीनों तरह के वाक्य बनाए हैं। ये सरल वाक्य है, मेरे घर के पास एक बहुत पुराना मंदिर है, इसको संयुक्त में बनाया, मेरे घर के पास एक मंदिर है और वह बहुत पुराना है, ये संयुक्त बन गया, मंदिर है और बहुत पुराना है, तो अलग अलग दो सेंटेंस हैं। और इसी को मिश्र में बनाया, मेरे घर के पास जो मंदिर है वह बहुत पुराना है। तो इस तरह से वाक्य परिवर्तन जो है करने होते हैं, या फिर प्रश्न पत्र में ये पूछा जाता है कि अर्थ के रचना के आधार पर वाक्य का भेद बताइए, या आश्रित उपवाक्य का भेद भी पूछा जा सकता है। तो ये सारे टॉपिक आपको इस वीडियो में क्लियर करवा दिए गए हैं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।